Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, Rajasthan State के second round की counseling ऑफलाइन है और उसका डे वाइज शेड्यूल आ चुका है। सबसे पहले 23 से ये counseling स्टार्टिंग है और एंड होगी 28 नवंबर 22 को। तो 23 को सभी कैटेगरी के कैंडिडेट सुबह ए आठ बजे प्रेजेंट होना है, स्टेट रैंक वन से लेकर के 1000 तक। इसके बाद सभी कैटेगरी कैंडिडेट एक बजे प्रेजेंट होंगे 1001 से लेकर के 2000 स्टेट रैंक तक के सभी कैटेगरी के कैंडिडेट। 24 नवंबर को आ, स्टेट रैंक 2001 से लेकर के 3000 तक सभी कैटेगरी कैंडिडेट को 8 बजे पहुंचना है और एक बजे पहुंचना है 3001 से लेकर के 4000 रैंक तक के कैंडिडेट्स को। 25 का शेड्यूल इस प्रकार से रहेगा। इसमें एससी कैटेगरी के कैंडिडेट को बुलाया गया है, वो 4007 रैंक से लेकर के 6829 रैंक तक के स्टेट रैंक के कैंडिडेट्स प्रेजेंट होंगे इसमें, और 11 बजे प्रेजेंट होंगे 6830 रैंक से लेकर के 11681 रैंक तक। इसके बाद 26 को एसटी, एसटीए और एमबीसी कैंडिडेट के लिए counseling होगी। वो एसटी कैंडिडेट 4006 रैंक से लेके 11635 रैंक, एसटीए 4658 से लेके 11574 रैंक, एमबीसी कैंडिडेट 4004 से लेकर के 11678 स्टेट रैंक के कैंडिडेट को प्रेजेंट होना है। इसके बाद एक बजे राउंड टू के लिए सभी कैटेगरी कैंडिडेट को 4001 से लेकर के 5000 रैंक तक प्रेजेंट होना जरूरी है counseling के लिए। इसके बाद 27 को देखें हम तो 5001 से लेकर के 7500 तक के कैंडिडेट को प्रेजेंट होना जरूरी है और 11 बजे 7514 से लेकर के 9958 रैंक तक के कैंडिडेट्स को पहुंचना जरूरी है इसमें। इसके बाद में हम बात करें 27 की, 27 का मैंने बता दिया है आपको शेड्यूल। इसके बात करें 28 की, तो 28 के कैंडिडेट्स के लिए 8 बजे पहुंचना है 10,004 रैंक से लेकर के 11,682 रैंक तक। और इसके बाद में एक बजे के बाद में जो कैटेगरी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया 11 के कैंडिडेट्स आते हैं, जो अदर स्टेट कैंडिडेट्स हैं, उनको ये पहुंचना है 492 रैंक से लेकर के 11,677 रैंक तक, स्टेट रैंक तक के कैंडिडेट्स को पहुंचना है वो एक बजे, यानी अदर स्टेट कैंडिडेट्स एलिजिबल रहेंगे एक बजे 28 नवंबर 22 को। बाकी एंट्री टिकट डाउनलोड करनी है आपको, एंट्री टिकट जहाँ से आपने लॉगिन किया है वहाँ जैसे ही लॉगिन करेंगे वहाँ एंट्री टिकट का ऑप्शन मिलेगा आपको। तो आप अपने शेड्यूल से पहले एंट्री टिकट डाउनलोड करके आप उसको साथ लेकर के जाएं। अब कंडीशन ये है कि जिन कैंडिडेट्स को अपग्रेड नहीं करना है, यानी कि first round में seat मिल गई है उनको और वो seat रिटेन करना चाहते हैं, उन्होंने कहीं ऑप्शन नहीं दिया है रिटेन के लिए, कोई बात नहीं है, लेकिन उनको first round में seat मिल गई है, वो उसी seat पर MBBS करना चाहते हैं, आगे उस seat को MBBS के लिए अपग्रेड नहीं करना चाहते हैं, तो उनको इस counseling में जाने की जरूरत नहीं है, वो seat उनके लिए रिटेन रहेगी। जिन कैंडिडेट्स को अपग्रेड करना है, first round में ज्वाइन कर ली, second round में अपग्रेड करना है, उनको fees की रिसिप्ट लेकर के जाना है। वहां पर डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट्स भी एक एक सेट लेके जाना है। जब आप रिपोर्टिंग करोगे तब डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी, लेकिन आपके लिए fees की रिसिप्ट लेकर के जाना बहुत ही जरूरी है। इसके बाद जिनको seat अलॉट नहीं हुई वो तो कैंडिडेट जाएंगे ही जाएंगे, और बाकी जो अदर स्टेट कैंडिडेट्स हैं वो 28 नवंबर 22 को 1 बजे के बाद में प्रेजेंट होंगे counseling के लिए। तो ये कंडीशन है counseling की। तो बाकी और कोई अपडेट मिलेगी तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।